तो आप लोग देख सकते हैं कि हम एरेंगल से मीरामार पहुंच गए और अभी भी प्लेन में 97 बंदे हैं और वो सारे 97 प्लेयर्स ऑल में क्या कर रहे थे सुनो आप लोग।
माँ भी तो एक लड़की है, क्यों गाली दे रहे हो लड़की को? तुम्हारा माँ भी तो लड़की है।
अरे लड़की तेरी माँ
इसका माँ लड़की नहीं था, इसका माँ शायद लड़का है, इसीलिए इतना गाली दे रहा है लड़की को।
अब ये 97 प्लेयर कूदे क्यों नहीं, उसका सिर्फ एक ही रीजन है, सर्वर हैकर। तो आज के इस गेम प्ले में हमारे मैच में सर्वर हैकर आया था जिसने गेम को फ्रीज कर दिया और अनफॉलो का बटन ही प्लेन से गायब कर दिया। अब सच बताऊं तो शुरू में मेरे को लगा कि 697 पिंग आ रही है, शायद उस वजह से मैं कूद नहीं पा रहा हूं, लेकिन फिर थोड़ी देर के बाद रियलाइज हुआ कि यार जंप का बटन ही नहीं दिख रहा है, ऊपर से 97 के 97 प्लेयर ही प्लेन में है, कोई भी नहीं कूद पा रहा। तो फिर मैंने माइक ऑल में किया और अब सुनो आप लोग।
अरे मेरे पास कूदने का ऑप्शन ही नहीं आ रहा, कूदाने का। नेट हाई हो गया क्या? मेरी भी 670 की पिंग है, पता नहीं ऐसी लग रहा है मुझे। 670 मेरे पास वो ही नहीं आ रहा ना लैंडिंग का।
कट्टी करेगा
तो भैया पानी में गिरेंगे पिल जाएंगे हम सब, पानी में नहीं गिरे नोवो में गिरेंगे, फिर नोवो में। हैकर है ये, हैकर है, 101% हैकर है। कोई नहीं कूदा, कोई नहीं कूदा। अरे ये क्या बकचोदी है, गिरे नहीं फौजी भाई कोई? हेलो,
अभी नहीं गिरेंगे, अभी नहीं गिरेंगे।
क्या होता कब गिरेंगे? अरे ये हैकर नहीं है, ये कोई ग्लिच है मुझे लग रहा है।
रहना पड़ेगा।
हाँ ऑल पे हल पे है ऑल। ये सुमित ने किया, ये सिग्मा बॉय, ये सिग्मा बॉय ने किया।
हैक है,
सिग्मा बॉय हैकर है।
कौन है ये?
हैकर है।
मीरामार तक जाएगा ब्रो, मीरामार तक।
सिग्मा बॉय, सिग्मा बॉय जिसका एरोप्लेन है इसने हैक किया। सिग्मा बॉय, सिग्मा बॉय कितना गंदे हो यार तुम।
जा रहा है, मीरामार तक जाएगा भाई, मीरामार तक।
भाई गाली दो हैकर को सारे
किया? कुछ भी नहीं दिख रहा है।
जाएगा मीरामार तक, मीरामार तक जाएगा, निकल जाएगा।
अबे भाई एग्जिट कर दो सब, एग्जिट कर दो यार, हैकर आ गया, एग्जिट करो।
नहीं, हम लीव जाएंगे, लीव लीव। अगर कोई किसी को मिले। लड़की है, माँ भी तो एक लड़की है, क्यों गाली दे रहे हो लड़की को? तुम्हारा माँ भी तो लड़की है।
अरे लड़की तेरी माँ
जो है वो भी
इसका माँ लड़की नहीं था, इसका माँ शायद लड़का है, इसीलिए इसने गाली दे रहा है लड़की को।
बॉर्डर पे आ गए, बॉर्डर पे देखो, बॉर्डर आ गए, बॉर्डर भी पार है।
सर्वर हैक किया है वो भी बेटी चो।
अगला अपडेट
अरे वो हैकर ही था फौजी भाई जिसने।
अरे जो खेल रहा है वो भी बेटी, अरे तेरी माँ भी बेटी, अरे तेरा बाप भी बेटी,
हेलो, एक जो बंदे तीन बंदे कूदे हैं ना,
तेरी माँ का।
अब यार मैंने काफी देर तक गेम को एग्जिट न किया ये सोच के कि शायद आगे कुछ होगा, लेकिन यार हम एरेंगल से सैनहोक, सैनहोक से लिवेक और लिवेक से मीरा मार पहुंच गए, लेकिन भैया कुछ हुआ ही नहीं। तो मुझे ये भी नहीं समझ में आया कि सर्वर हैकर को सर्वर हैक करके आखिर क्या मिला, मतलब गेम फ्रीज करके इसको क्या ही मिल गया गाइस। बंदे तो सारे जिंदा हैं, तो आखिर इसको बेनिफिट क्या हुआ। और एक बात और जाननी है कि मैंने तो चलो 6-7 मिनट के बाद गेम को एग्जिट कर दिया, लेकिन इसका एंड कहाँ पे है, आखिर ये वाला मैच खत्म कब होगा। खैर अब बात करते हैं दूसरे गेम प्ले की, पर उससे पहले आकाश तिवारी गुटखाधारी की कुछ बातें सुनो।
हेलो हेलो गाइस, ऑल पे, hello guys, hello hello hello, all पे बात कर रहा हूँ। गुटखाधारी आया मैदान में, आ जाओ, सबकी तोड़ेगा आज।
कौन गुटखाधारी, कौन गुटखाधारी बोल रहा?
अपने बीच से कोई आवाज, पहले मैं बार ये नहीं जानता था हमारी टीम का बोल रहा कि <laughs> ऑल पे बोल रहा। <laughs> एक बार मेरे को किसी ने मेरे साथ प्रैंक किया यार, कौन था, यमराज जादू, वो मेरे को गाली दे, वो कुछ गाली दिया तो मैं उसकी मैं यही <laughs> लगा यार। फिर अरे जादू ही रहा, फिर मैं कितनी गाली दिया, फिर फौजी भाई बताए अरे मादा नहीं जान पाए रे, अपने टीम में आए रे।
तो यार इसकी कहानी सुनते सुनते हम लोग द्वारका नगरी में पहुंच जाते हैं और फिर लूटा लाटी करके बंदों को मारने आते हैं। और फिर
उधर ही जाओ, उधर ही जाओ, वो है सामने।
अब उतरते इस बंदे को निपटाया, उसके बाद पट्टी अट्टी लगाया और फिर जैसे ही ऊपर आया तो मुझे नीचे से एक बंदा आते हुए दिखा।
सारी मेहनत खराब है।
अबे फौजी भाई मेरे पास आओ, मेरे पास आओ, मारो माता तो ठीक सामने एकदम बंदा है, ये खड़ा है, जल्दी आओ।
अच्छा अच्छा, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आकाश भाई, बड़ा मुश्किल से बंदा स्पॉट करवाते हैं।
अरे
आओ।
अरे दो दो बंदे जहां फौजी भाई जा रहा।
अच्छा, अरे टावर पे तो है वो, तो मैं भी बोल रहा हूँ टावर पे तो कब से।
अरे एक ऊपर यहाँ से बेहतरीन लोकेशन जहां मैं खड़ा हूँ यार,
अरे ये बैठा,
अब यार टावर के टॉप पे एक बंदा था, लेकिन भैया वो मेरे को दिख नहीं रहा था, तो मैंने अपने टीममेट से बोला वाटर गन दो, बिना उसके रस नहीं कर सकता। और फिर
लेना मेरे से, मेरे पास लेना, मेरे से ले बंदूक बहन जो भी ले चाहिए, एमो ले बंदूक ले, एकदम बेहतरीन बैठा यार बंदा, मार दे अभी यहाँ से आके।
क्या चाहिए? अरे वहां से नहीं लगेगा एंगल, वहां से गोली में चलाना। दो बंदे ऊपर आओ भाई, ऊपर मेरे पास।
अरे वो दे, ये देख, यहाँ देख जहां हम खड़े हैं देख ना, मार दे हे मार।
नहीं मरेगा ब्रो, मैंने बोला ना।
माँ कसम ये बैठा है।
Watch out!
अबे पट्टी दे पट्टी दे, एक भी नहीं है मेरे पास।
हेल्थ। हाँ या ले या ले या ले या ले या ले या ले।
भाग रहे बंदे यार, भाग रहे। ये तो ऑनलाइन है। नहीं मार रहा हूँ, मार नहीं रहा हूँ, मैं नहीं मार रहा हूँ। वो तो मार रहा हूँ, तुम्हें उंगली कर रहा था।
Help!
ओ बहन के भरोसे ये, अरे ये
Watch out!
अब जैसे ही मैंने उस बंदे को नॉक किया उतना ही मैं जादू को किसी ने निपटा दिया।
तूने खाई थी कसम।
अब ये बंदा भैया पानी से भाग गया और फिर हमको दिखा ही नहीं, तो मुझे लगा कि शायद ये उसी वाले टावर में चला गया है।
हेलो भाई, हेलो हेलो। हेलो भाई।
हाँ हाँ बोलो।
हेलो हाँ भाई, हाँ भाई, हेलो हाँ भाई बोलो।
बोल।
भाई रियल वाले हो क्या? रियल वाले हो क्या भाई?
हाँ भाई, हाँ भाई, हाँ भाई, हाँ भाई।
ये वीडियो आएगी क्या भाई यूट्यूब पे?
चलेगी जरूर आएगी ब्रो।
लेकिन यार वो बंदा तो अभी भी वही कैंप कर रहा था, बाल बाल बचा भैया।
रियल वाले हो क्या भाई?
हाँ भाई रियल वाले।
नहीं लोकल वाले। मादर है।
भाई लिस्ट में ले लो भाई, फ्रेंड लिस्ट में लो भाई, फ्रेंड लिस्ट में ले लो भाई।
रुक लो भाई अभी खेल लेने दो, 2 मिनट रुक लो। गांव गिरी मत करो अब
अबे फालतू की बात क्यों कर रहा उससे, अपना सब्सक्राइबर है ना, सॉरी बोल, इज्जत किया कर ऐसे लोगों की।
ब्रो। अभी लेता हूँ यार, बुरा मत मानना, क्या है कि मेरी बात है करने की ऐसी टोन नहीं है यार ब्रो, सॉरी।
भाई ये वाली वीडियो चैनल पे आएगी क्या?
अरे बंद तो जान दो भैया, आएगी।
<laughs> फिलहाल इस टावर के तो हमने सारे बंदे निपटा दिए थे, लेकिन जिसने जादू को मारा था वो अभी भी वहीं पे था, इसलिए मैं ऊपर आया और फिर
Watch out!
हाँ चली नीचे, ऐसा ना कूद फिर ना रोए कि आए नहीं।
Help!
हम नहीं जान।
अब इसको तो मैंने नॉक कर दिया और फिर थोड़ी देर के बाद मुझे इसकी किल भी मिल जाती है। तो फिर मैं पट्टी अट्टी लगा रहा होता हूँ, लेकिन तभी
तेरी तो माता सबसे ऊपर जल्दी आओ, मार दी माता। नहीं नहीं नहीं, सबसे ऊपर है वो जिंदा होएगा माता।
Please recall me. Help!
अरे यार हट, गाड़ी के बहुत सिंगल लगी रही।
कोई मुझे रिवाइव कर दो भाई।
हाँ दा ए
कसम से यार इस मोड को एक्वामैन मोड नहीं कैंपर मोड बोलना चाहिए। मतलब भाई अब आदमी चैन से लड़े भी ना, हमेशा उसको डर ही रहा है कौन कहां से न चिपका दे। खैर जादू और 4 नंबर 2 बार मर चुके थे, तो मैंने बोला ये गुटखाधारी यही कूद जा यासना में, और वो जो हरा हरा दिखना वो हरा हरा वहां जाके रिकॉल कर देना, देख ले वो हरा हरा जो दिख रहा ना वहीं जाना।
हाँ भाई जानी थे।
हरा हरा बना।
हरा हरा कहे माता अंगूठा छाप पहन की निशानी बतावत की हरा हरा पीला पीला।
हरा।
माता इतना जानी थे रिकॉल जानी थे। <laughs> एकदम मुंह बात के हमें लाता हुआ बना है मैं
Please recall me.
टोटो बना टोटो
हरा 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 बना
I'm recalling a teammate.
हरा हरा।
दिख रहा है।
एक ठेका थे हुआ लिखा हो तो उठा ले, ठेका तलवार लाई ले माँ का करी हम।
Thanks.
अरे तो फौजी भाई यार, यहाँ की रिकॉल दिलवा दिया तुम यार, कैसे आदमी हो।
का तो कूद जा कूद जा कूद जा, का तो कूद जा कूद जा, हरा हरा उठा ले।
आकाश भाई बाहर आओ, बैठो बैठो गाड़ी में।
माँ कसम यार, मादर मैं अब किसी काम का नहीं हूँ, समझ गया है। मादर यार, इतनी गंदी बेइज्जती मादर किसी की नहीं होती।
तो यार यहाँ पे ये वार्तालाप होती है और उसके बाद मैं यहाँ कूद जाता हूँ। और यार यहाँ पे सिर्फ एक ही बंदा था और वो भी ट्राइडेंट निकाल रहा था।
गाड़ी में खड़ा नहीं।
अब इसको निपटाने के बाद यहाँ पे कोई भी नहीं बचता, तो मैं अपने टीममेट को बोलता हूँ बाबा लोग फटाक से जाओ, यहाँ 4-4 रिकॉल कार्ड पड़े हैं।
तूने खाई जो कसम वो निभाई नहीं तूने।
मैंने रात में बुलाई तू क्यों आई नहीं,
खैर ये गुटखाधारी गाना गा ही रहा था, उतना ही में एक बंदा यहाँ कूद जाता है
कि मैंने खाई थी कसम जो निभाई नहीं।
मेरे बहुत बढ़िया।
और इसको कहते हैं भैया एक्सपीरियंस। मुझे पता था कि वो कहाँ कूदेगा, इसलिए मैं पहले यहाँ आ गया। फिलहाल इसको निपटाने के बाद हम लोग लूटा लाटी करके सीधा इस तरफ आते हैं और अब यहाँ जो होगा वो काल्पनिक घटना में आधारित होगा।
वो देखो, वो दिखा तुम्हें? अरे बहुत ही हाँ भाई मेरे अकेले दूर भी बंदे हैं, ठीक है, जो करना जल्दी करना।
दो दो गाड़ी आ रही है, दो दो गाड़ी, एक ही गाड़ी आ रही
ये बहुत से मारो सामने फौजी भाई। अरे इन्हें मारो, इन्हें नहीं।
Watch out.
तो यार यहाँ ये 3 बंदों को निपटाया और पीछे भी एक को नॉक किया।
और आ गया वो उसी के पास, गाड़ी के पास वो।
बट फौजी भाई रिवाइव नहीं आ रहा है, बैठो बैठो गाड़ी में बैठो, बैठो ना उस पे।
पर वो मछली भी आएगा, भागो, मछली भी आएगा, वो मछली भी आएगा, मारना मारना, ये मौका है।
साला कभी कभी ना स्नाइपर लेने का घाटा हो जाता है। अगर दूसरी गन भी मेरे पास AR होती तो अभी तक मैं उसको मछली से उतार देता।
यहाँ कैसे ये वो है, भाग रहे हैं, मारो। हाँ तो वो है पीछे बैठो।
अब देखो यार वो मछली वाला बंदा तो भाग गया, लेकिन जहां हम लोग पहले थे वहां दो बंदे और आ जाते हैं।
मर जाओ उनसे।
लोकेशन मार्क की है।
हाँ अंदर ही है, देख लिया मैं भी। वो कोने बैठा, जाओ
एक और आया।
जल्दी मारो। ये बाहर है,
तो फाइनली इन दोनों को भी निपटा दिया, लेकिन यार मेरे पास M4 में सिर्फ 24 ही गोली थी। तो मैंने बोला दान करे दानी, रक्षा करे माँ भवानी, फटाक से गोलियां पकड़ाओ। और फिर
लो 5 की। इधर इधर आओ, कितनी चाहिए?
सब फेंक दो ना जो है तुम्हारे पास।
और मादर
बैठो। अरे गाड़ी में बैठो ब्रो, नहीं मार पाओगे यहाँ से।
बेचारे ने दान तो किया, लेकिन माँ की गाली इतनी ज्यादा देता है ना ये कि माँ भवानी ने इसकी रक्षा नहीं करी।
वो दे देगा फौजी भाई।
मैं हाथ रख जल्दी, हाथ रख। मादर इतने बड़े क्रिएटर का मार दी, खिलाड़ी का मादर, शर्म नहीं लग रही है नाम पढ़ा तक फज यार।
अब यार यहाँ पीछे भी बंदे आ गए थे, तो मैंने बोला जादू चल पहले पीछे वालों को निपटाते हैं। और अब ध्यान देना कि मेरे पास अभी दो दो रिकॉल हैं, पर देखो आगे क्या होगा।
आगे खतरा है रे बाबा।
उसी उन्हें पे जा रहा हूँ। उन्हें मारोगे तो ये अपने को मार देते ना। तो एक ओपन में है ना, पहले फिनिश करो उसको। उतर के फिनिश कर दो, उतर के फिनिश कर दो, उतर के फिनिश कर दो। और तुरंत बिना टाइम लगाए तुरंत बैठना।
कोई मुझे रिवाइव कर दो भाई।
अब यहाँ मैं नॉक हुआ तो मैंने बोला कोई बचाना नहीं, मैं मर के दोबारा रिकॉल हो जाऊंगा। लेकिन तभी जादू कहता है कि इधर आओ मैं बचा लूंगा।
अरे पीछे आओ, पीछे आओ। रिकॉल है क्या? जल्दी मारो, जल्दी मारो, अरे जल्दी। आकाश में गाड़ी लगाओ, गाड़ी लगाओ।
अब यहाँ मैं मरने ही वाला था, मर जाता तो ज्यादा अच्छा होता, लेकिन आकाश तिवारी गुटखाधारी ने बिल्कुल मेरे सामने गाड़ी लगाई और उसकी वजह से मुझे कवर मिल गया और उतना ही में रिकॉल भी खत्म हो गया।
देखना कितना खतरनाक एंट्री मारन मादर।
गाड़ी फोड़ो, गाड़ी फोड़ो, गाड़ी फोड़ो, गाड़ी फोड़ो, आकाश भाई गाड़ी।
कोई मुझे रिवाइव कर दो भाई।
तीनों की मैया।
भाई big fan, hello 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 भाई, बिग फैन, बिग फैन फौजी भाई, बिग फैन भाई, big fan, hello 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 hello
ना इधर के बचे उधर के बचे। अब तो मार क्यों रहा ब्रो? बुला नंबर 4 आजा भाई, नंबर 4 आजा।
भाई।
वो कहते हैं ना कि होनी को कोई नहीं टाल सकता। पहली बार आकाश तिवारी ने कसम से यार इतने अच्छे तरीके से बचाने की कोशिश की, लेकिन सच बताऊं तो यहाँ पे वो ना बचाता तो शायद हम लोग बच जाते। तो वही मैं कह रहा हूं कि भैया होनी को कोई नहीं टाल सकता, इसलिए आज पहली बार आकाश तिवारी गुटखाधारी इतने अच्छे से बचा लिया। अगर रिकॉल का टाइम ज्यादा होता तो ये गारंटी न बचा पाता, गाड़ी का ब्रेक मेरे पास लगाता, रुकती भैया रोड के पास। खैर जो हुआ उसे हटाओ, जो गलत है वो ही चलत है। फिलहाल अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल में नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब करना, साथ ही कर देना अपने दोस्तों को शेयर। तो मिलते हैं कल को नई वीडियो के साथ। Thank you for watching, good day, love you all. जय हिंद, जय भारत, जय माता दी।